गुरुवार को पूरो पार्षत कुमारंकेस राज और पपु साह के कार्याले भिस्ती पाड़ा हिरापुर धनबाद में निशुल्क नेत्र जांच सिविर का आयोजन छेत्र के लोगों की जरूरत और मांग पर किया गया आज सिविर में आख के विभिन रोगों से ग्रसित लोगों ने अपनी आखे विशेशग ये नेत्र चिकितसक से जांच करवा कर आखों की वर्तमान इस्तिजी से अउगत हुए जिसमें आखों की जरूरत के अनुसार चस्मा और जिने मोतिया बिंद था उन्हें ऑपरेशन की इस सलाह मिली पूरो पार्शा देवं धनबाद नगनियम के भावी मेर उमीदवार कुमार अंकेस राज और पपू साह के सौजन्ने से लगे इस सिविर में स्रेश्ट नेत्र चिकितसाले के विशेश सग्य नेत्र चिकितसकों ने आयुश्मान एवं लाड कार धारियों का निसुल्क जाँच किया आज के सिविर में 170 लोगों ने अपना नेत्र जाँच करवाया अंकुस राज और पपू साह ने कहा लोगों की विशेश मांग पर आज का नेत्र जाँच सिविर आयोजित किया गया है आज सिविर में जाँच है तु पहुंचे लोगों को अपनी आखों के सुरक्षा के प्रती जागरूपता देख सिग रही दूसरा नेत्र सुविर कैम्प लगा कर लोगों को इस भाग दोड़ के जिंदगी में अपनी बहुमुल्य आखों के प्रती सुरक्षा एवं जागरूप करेंगे आज के सिविर में सुरेंदर यादव, रामनन साह, दिलीप साह, बील पासवान, विकास रवानी, अनिल कुमार यादव, एवं कई एक सुरक्षा का सिविर के बागने बता है आज स्रेष्ट संस्था के तरफ से फिरी आईटेश्ट केम्प लगवाया गया है, ताकि हमारे छेतर में देखेंगे, बहुत गरिव गुरूपा रहते हैं और उसका आग का प्रोब्लम है, जाच नहीं करवा पाते हैं, इसके कारण जो आई साइट जो है, जाला डिफेक्टिव हो जाता है, और बढ़ते बढ़ते जो है एक आग खराब पूरे-पूरे डिमेज यह पूरा निसुल्थ है तो उसे बचाने के लिए जो आज का पूरा निसुल्थ है, पूरा हर्थ अपके के लोग जिसको भी जात कराने कराएं, इतना ही नहीं, जा चस्मा लग रहा है, तो वहाँ भी 20% डिस्कांट के लिए परची दे रहे हम लोग, स्राइडेला में है, उसके लिए 20% चस्मा इंसानियत के अधार पर जो है, बीच बीच में हम लोग पासत के नाते जो है, इलाका के लोगों को खाइना देते रहते हैं, इलाका के बाहर के लोग भी फाइदा उठा सकते हैं, नहीं भी, इस केम्प में जहां कि भी आईए को इरुस्ट्रिक्शन थोड़े है, फिर कब स जब जनता देखेंगा, बहुत जादा हो गया है, और दिकत हो रहा है, तो फिर इस लगाए जाएगा है, समय समय पर लगाते हैं हम लोग, चैनल को अपना परच्चे देगे, चैनल को मैं कुमारंकेश राज, वाड कुरुब का वाड पारसाथ, उर्पपुसा और भरतमान म जवाँ बेर परकास।